कैसे एक टैक्स प्रैक्टिसनर एडवोकेट बना सुप्रीम कोर्ट का जज? जी हां, आज हम बात करेंगे Justice Sanjiv Khanna के बारे में। Justice Sanjiv Khanna का जन्म 14 मई 1960 को हुआ। उन्नीस में Delhi Bar Council के साथ एक वकील के रूप में नामांकित। शुरुआत में Delhi के Tis Hazari परिसर में जिला न्यायालयों में अभ्यास किया और बाद में Delhi उच्च न्यायालय और न्यायाधिकरणों में अभ्यास किया। संवैधानिक कानून, प्रत्यक्ष कराधान, मध्यस्थता, वाणिज्यिक कानून, कंपनी कानून, भूमि कानून, पर्यावरण कानून और चिकित्सा लापरवाही के रूप में विविध। आयकर विभाग के वरिष्ठ स्थायी वकील के रूप में उनका लंबा कार्यकाल रहा। 2004 में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र Delhi के लिए स्थायी वकील Civil के रूप में नियुक्त किया गया था। अतिरिक्त लोक अभियोजक और Amicus Curiae के रूप में Delhi उच्च न्यायालय में कई आपराधिक मामलों में भी उपस्थित हुए और बहस की। 2005 में Delhi उच्च न्यायालय के अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में पदोन्नत हुए और 2006 में स्थायी न्यायाधीश बनाए गए। Delhi उच्च न्यायालय के न्यायाधीश रहते हुए उन्होंने Delhi न्यायिक अकादमी, Delhi अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र के अध्यक्ष प्रभारी न्यायाधीश का पद संभाला। 18 जनवरी 2019 को भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में पदोन्नत किया गया। वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय कानूनी सेवा समिति के अध्यक्ष और राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी भोपाल की गवर्निंग काउंसिल के सदस्य हैं। 13 मई 2025 को सेवानिवृत्त होने वाले हैं। ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।